नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, मई का महीना कर्क राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, कैसा रहने वाला है, क्या-क्या सावधानियां हमें उसमें बरतनी है, क्या-क्या सुख दुख हमें उसके अंदर प्राप्त हो सकते हैं, ये जानकारी देने का प्रयास करते हैं। एक तो ये है कि शनि ये आपके अष्टम स्थान के अंदर विद्यमान है। देखो, हर महीने में हम आपको बताते हैं कि शनि की ढैया आपको चल रही है। स्वास्थ्य आपका नरम गरम जो है ये शनि रख सकते हैं और धन का भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ नुकसान जो है ये करवाते हैं। मान सम्मान में भी कहीं ना कहीं कमी उत्पन्न होती है। इसलिए आपको चाहिए कि और शनि की यहाँ से दृष्टि आपके दसम स्थान के ऊपर है। जो भी आप कारोबार करते हैं, चाहे सर्विस करते हैं, उसके अंदर कोई ना कोई व्यवधान यहाँ पर शनि के द्वारा डाला जाता है। बाकी ये शनि यहाँ से बैठ करके पढ़ने वालों के विद्या में अरुचि उत्पन्न करते हैं या उनको लेट लतीफ़ बनाते हैं, आलसी बनाते हैं। इसलिए शनि का दान, शनि की शांति, शनि का मंत्र जाप, हनुमान जी की उपासना ये आपको करनी चाहिए। राहु आपके नवम स्थान के अंदर विद्यमान हैं, तो नवम स्थान के राहु मिला जुला फल देंगे। अच्छा भी होगा तो कुछ अटकाव भी होंगे, लेकिन रुकावटों के बाद में कार्य आपके सफल हो जाएंगे। यहाँ से बैठे हुए राहु की दृष्टि लग्न के ऊपर जा रही है, तो लग्न के ऊपर जाने का मतलब है कि मन के अंदर क्रोधाधिक्य होगा, आप कुछ जिद्दी हो जाएंगे, उससे कुछ कई काम आपके जो है बनते बनते बिगड़ सकते हैं। भाइयों के साथ अच्छा तालमेल इस समय पर आपका नहीं रहेगा। पढ़ाई वालों के लिए भी कुछ व्यवधान ये उत्पन्न करने वाले हैं। तो जो शनि का उपाय है वही उपाय राहु का है, ये भी आप करके और लाभान्वित हो सकते हैं। बृहस्पति आपके पहले दसम थे, अब एकादश आपके बृहस्पति हो गए हैं और ये बृहस्पति एकादश स्थान में बैठ करके अच्छा फल देंगे, लाभ के रास्ते निकालेंगे। और पढ़ाई वालों के लिए जो व्यवधान शनि के द्वारा या राहु के द्वारा आ रहे थे, उन व्यवधानों को बृहस्पति जो है समाप्त करेंगे। अर्थात आपकी की हुई मेहनत कारगर होगी, सफल होगी और आप जो है आगे उन्नत होंगे। इन बृहस्पति की दृष्टि जो है आपके तृतीय स्थान के ऊपर है, तो भाइयों से, मित्रों से अच्छा सहयोग बना रहेगा और कोई नए मित्र भी आपके बन सकते हैं और कहीं ना कहीं आपकी विजय आपको प्राप्त होगी। बृहस्पति की दृष्टि विद्यार्थियों के लिए शुभ है और किसी के गर्भवती महिलाएं हैं तो उनको संतान होने की जो है यहाँ पर शुभ अवसर प्राप्त होगा, उसकी खुशियाँ आपको प्राप्त होंगी। जिनका चाहे वो कर्क राशि वाले हैं तो कर्क राशि वालों के लिए विशेष रूप से विवाह के संबंध, सगाई संबंध वो होने की योजनाएं बनेंगी और वो होंगी भी और साकार भी होंगी। अब इसके अलावा अब मैं दैनिक राशिफल देने का प्रयास करता हूँ। एक और दो तारीख ये आपके लिए, आपके व्यापार के लिए, साझेदारों के लिए, पति पत्नी के लिए बहुत अच्छा फल देने वाली होगी। लेकिन तीन और चार तारीख में आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहेगा।
उस समय पर आपको दूध और चीनी का दान करना चाहिए और कोई लंबी यात्रा है तो उसको स्थगित कर देनी चाहिए, कोई नया कार्य इस समय पर प्रारंभ ना करें। पाँच, छः, सात, आठ और नौ, दस तारीख यहाँ तक आपके लिए ये छः दिन बहुत ही सुखद हैं, लाभकारी हैं, हर प्रकार की खुशियाँ देने वाले हैं, तो उनका लाभ आपको लेना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। ग्यारह बारह तारीख आपके लिए ठीक नहीं है, कहीं भी इन्वेस्टमेंट ना करें, किसी के साथ देन लेन ना करें, यहाँ पर कोई भी आपके साथ धोखा और दगा हो सकता है। बाकी तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस और बीस तारीख ये आठ दिन आपके लिए इस महीने का सर्वोत्तम फल देने वाला है और इसके अंदर बहुत से आपके रुके हुए कार्य हैं वो संपन्न होंगे, धन के रास्ते खुलेंगे, मन में खुशियाँ होंगी, घर के अंदर खुशियाँ होंगी, परिवार जो है वो आनंद के साथ उत्सव मनाएगा। इक्कीस और बाईस तारीख ये थोड़ी सी आपको चिंता रह सकती है, लेकिन वो चिंता लंबी नहीं चलेगी। अकारण कोई चिंता उत्पन्न हो जाए और मन आपका खिन्न रह सकता है, तो थोड़ा सा शांति का दान दें। तेईस चौबीस तारीख आपके लिए बहुत सुखद और अच्छे परिणाम देने वाली है। चाहे आप पढ़ने वाले हैं या आप कोई भी हैं, व्यापारी हैं, मजदूर हैं या किसान हैं, हर किसी के लिए ये बढ़िया जाने वाली है। लेकिन पच्चीस, छब्बीस और सत्ताईस तारीख में आपको सावधान रहना होगा। इस समय पर आपकी वाणी के द्वारा, आपके व्यवहार के द्वारा कोई भी ऐसा कार्य हो सकता है जो किसी के साथ में विवाद या झगड़ा जो है उत्पन्न कर दे। लेकिन अट्ठाईस उनतीस तारीख आपके लिए बहुत बढ़िया है और तीस इकतीस तारीख में आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। ये जानकारियाँ मैंने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके जो भी आपको जानना है वो जान करके आप लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।